अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी सूजी के सूखे हलवे की रेसिपी, जिसको Suji Ka Tukri Halwa भी कहा जाता है। अक्सर लोगों को ये शिकायत होती है कि सही से जमता नहीं है, तो मैं आज आपको तमाम स्टेप अच्छी तरह से बताऊंगी और आप भी बहुत आसानी से Suji Ka Tukri Wala Halwa बना सकेंगे। इसके लिए मैंने एक सॉस पैन में डेढ़ कप के करीब चीनी ली है। इसमें एक कप पानी शामिल करूँगी चाशनी बनाने के लिए, और इसके साथ ही एक इलायची मैंने हल्की सी क्रश करके इसमें डाल दी है। अब इसकी चाशनी बनाने के लिए मैंने इसको चूल्हे पर रख दिया और हल्की आंच पर इसको पका रही हूँ। चाशनी को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, जैसे कि दो तार या तीन तार जो बनाई जाती है वो इतनी ज़्यादा इसको नहीं पकानी है, वरना हलवा बहुत ज़्यादा सख्त हो जाएगा। और ये देखें चीनी बिल्कुल घुल चुकी है और चाशनी का रंग तब्दील हो चुका है और ये एक तार की चाशनी हमारी तैयार हो गई है। बस इससे ज़्यादा इसको नहीं पकाना है। ये देखें बस सिर्फ एक तार बनना चाहिए, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाना है। चाशनी बना के हमने एक साइड कर दी है और अब ये एक बर्तन में सूजी ले ली है। सूजी दो कप के करीब है। चीनी जो थी वो मैंने डेढ़ कप ली थी और सूजी जो है वो दो कप है। चीनी थोड़ी सी उससे कम ली है। वैसे तो आमतौर पे हलवे में बराबर ही डाली जाती है, लेकिन मैंने थोड़ी कम डाली है। और फिर मैंने सूजी को अच्छी तरह से छान भी लिया था। अब ये कढ़ाई में मैंने घी गरम किया है और इसमें एक इलायची तोड़ के डाल दी है और इसके साथ ही ये सूजी इसमें डालकर भून लिया। सूजी को बहुत हल्की आंच पर भूनना है, वरना ये बहुत जल्दी जलने लगती है। और बस हल्की हल्की आंच पर इसको भूनते रहें जब तक कि इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए। सूजी का जो सूखा हलवा या टुकड़ी वाला हलवा होता है उसमें सूजी को है ना बहुत ज़्यादा नहीं भूना जाता, बस हल्का सा इसका कलर चेंज होना चाहिए और इसमें खुशबू आनी चाहिए। सूजी भूनने की खुशबू जब आने लगे तो समझें कि ये सूजी भुनकर तैयार हो चुकी है। और ये देखें सूजी का कलर भी चेंज हो चुका है और इसमें से खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो सूजी भुनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। और ये बहुत हल्की आंच पर सूजी मैंने भुनी है और अभी भी हल्की आंच रखना है जब हम इसमें चाशनी डाल रहे हैं, क्योंकि अगर तेज़ आंच होगी तो ये बहुत ज़्यादा छींटे उड़ते हैं। चाशनी डालने के बाद सिर्फ इसको तीन चार मिनट भूनना है, बस, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है, क्योंकि अगर चाशनी डालने के बाद इसको हमने ज़्यादा पका लिया तब भी हलवा बहुत ही ज़्यादा सख्त हो जाता है। तीन से चार मिनट पकाने के बाद मैं इसे ट्रे में डाल दूँगी। ट्रे को मैंने पहले से ग्रीस करके रख लिया था, क्योंकि फिर इतना टाइम नहीं होता कि हम बर्तन को ग्रीस करें, हलवा जमने लगता है बहुत तेज़ी के साथ।
हलवे को ट्रे में डालकर अब इसको सेट करना होगा। ये मैंने हलवा सारा ट्रे में डाल दिया और जो कफकीर पर लगा हुआ था वो भी मैंने चम्मच से उतार लिया है ताकि वो ज़ाया ना हो। और अब इसको मैं सेट करूँगी एक छोटे से प्याले से। इसके भी नीचे मैंने हल्का सा घी लगा लिया था, मतलब इसको भी ग्रीस किया हुआ है ताकि ये हलवा इस पर चिपके ना। ये जो प्याला है इसको भी मैंने ग्रीस करके हलवे को इससे सेट किया है। और अब ये हलवा अच्छे से सेट हो गया। अब इस पर ड्राई फ्रूट डाल लें। ड्राई फ्रूट आप अपनी मर्ज़ी और पसंद के मुताबिक जितने भी चाहें और जिस तरह भी चाहें डाल सकते हैं। इसमें पिसा हुआ नारियल भी डाला जा सकता है और ये जैसे क्रश किया हुआ है मोटा मोटा सा है नारियल जो मैंने डाला है, इस तरह से भी डाल सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ पर मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं और इस पर हल्के हल्के पहले से मैंने निशान लगा लिए थे और ये छुरी से अब मैं इस पर कट लगा रही हूँ, क्योंकि अभी ये थोड़ा सा नरम है तो इस वक्त ही इस पर कट लगेंगे। कट लगाने के बाद इसको रूम टेम्परेचर पर रखना है। तकरीबन चार पाँच घंटे में ये बहुत अच्छी तरह से सेट हो जाता है। Suji Ka Tukri Wala Halwa बनाकर काफ़ी दिन के लिए सर्व किया जा सकता है, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। इसी तरह इसमें चने की दाल का हलवा भी बना सकते हैं, बेसन का भी टुकड़ी वाला हलवा बनता है। और इनकी इन हलवों में ख़ास बात यह है कि ये ख़राब नहीं होते, खुश्क हलवे होते हैं और ये काफ़ी टाइम तक सेफ़ रहते हैं। और ये देखें ये कितना अच्छा जम चुका है। और ये बहुत ही मज़ेदार सा सूजी का सूखा हलवा तैयार है। ये दरअसल हमारे रिवायती खाने हैं, रिवायती मीठे हैं, हलवा, सेवइयाँ, ज़रदा, ये चीज़ें तो हमेशा से हमारी रिवायत में शामिल रही हैं। अब तो बहुत नित नए खाने और मीठे भी तरह तरह के तैयार होने लगे हैं, लेकिन ये हमारे रिवायती खाने जो हैं ये हमेशा सबको पसंद आते हैं। कतलियाँ थोड़ी सी आपस में जुड़ गई हैं, लेकिन बहरहाल ये बहुत अच्छी तरह से जम गई। ये मैंने इसको अलहदा अलहदा कर लिया है। और ये देखें बहुत ही मज़ेदार सा सूजी का सूखा हलवा तैयार हो चुका है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको और घर वालों को ज़रूर पसंद आएगा। अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ, मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ इंशाअल्लाह। अपना और अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।